एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं 90-90% की तैयारी करके गए हैं, बट जब उनके सामने पेपर आया, एंग्जाइटी हुई, फियर हुई, सब चीज़ें भूल गए, तो उसका कोई भी फायदा नहीं है, पूरे साल आपने कितनी तैयारी करी हो। हाय वेलकम बैक, मैं हूं श्याम और आज के इसमें बात करने वाले सीबीएसई Board 2023 वाले बच्चों के बारे में। एज you know कि आपकी जो एग्जाम है वो काफ़ी ज़्यादा नज़दीक आ चुके हैं और ऐसे में मेरे पास आपके काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे हैं कि भैया इस टाइम पर कोई स्ट्रेटजी बता दो, क्योंकि अभी हमारी इतनी अच्छी खासी तैयारी नहीं हुई है, हमारे हाफ ईयरली जो हैं वो इतने अच्छे नहीं गए हैं जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे। और अगर हमारे हाफ ईयरली ऐसे गए हैं तो अगर हम ऐसी ही तैयारी कंटिन्यू करते रहे आगे तो हमारे बोर्ड भी जो है वो कुछ अच्छे नहीं जाने वाले। इसीलिए मैं ये वाली वीडियो आज आपके लिए लेकर आऊँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इन थ्री मंथ्स में अपनी तैयारी कर सकते हैं, कैसे आपको चीज़ें मैनेज करनी है, अगर आपका टाइम टेबल थोड़ा सा गड़बड़ा रहा है तो कैसे उसको मैनेज करना है, कौन सी बुक्स आपको करनी है इस टाइम पर, कौन से सैम्पल पर आप गो थ्रू कर सकते हैं, एनसीईआरटी को कितना ज़्यादा आपको डीपली पढ़ना चाहिए इस टाइम पर। तो मेनली यही चीज़ें हम डिटेल करते हैं और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें एनालाइज करते हैं। मैं आपको कुछ वीडियोस के बारे में बताऊंगा जो ऑलरेडी हमारे चैनल पर हैं, जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं अगर आप उन वीडियोस को एक बार गो थ्रू करेंगे। तो गाइज अपनी स्क्रीन पर चलते हैं, वहीं पर ही सारी चीज़ें डिटेल करते हैं। तो गाइज चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइज हम अपनी स्क्रीन पर आ चुके हैं और आज हम बात करने वाले हैं आपके Boards 2023 के बारे में। और काफ़ी ज़्यादा बच्चों के हाफ ईयरली खत्म हो चुके हैं, मेनली सभी के हाफ ईयरली खत्म हो चुके हैं। और हाफ ईयरली जैसे वो चाहते थे स्कोर करना कि भैया हम तो हाफ ईयरली में जो है वो 90% स्कोर करना चाहते थे, बट जो हमारी तैयारी थी ना और जैसा एग्जाम आया, जैसा पेपर आया, हम उसके अकॉर्डिंग चीज़ें नहीं कर पाए। बट यार एक चीज़ मैं आपको बता दूं, हाफ ईयरली एग्जाम जो आपके हुए हैं ना, उसमें आपने कुछ चीज़ें सीखी होंगी डेफिनेटली। जब आपके सामने पेपर आया होगा तो आपको कुछ क्वेश्चन नहीं आते होंगे, आपको लगा होगा, कुछ बच्चों को लगा होगा कि भैया टाइम मैनेजमेंट नहीं हो रहा है, टाइम मैनेजमेंट मैं करना चाहता हूँ पर टाइम मैनेजमेंट मुझसे नहीं हो रहा। और मैथ का पेपर तो मेरा काफ़ी ज़्यादा छूट गया है, काफ़ी बच्चे ऐसे भी हैं जिनका काफ़ी ज़्यादा पेपर छूट भी चुका है, ठीक है। तो अब आप ही सोचो कि, अब आप ही सोच रहे हैं कि आपको भैया कैसे पता, क्योंकि मैं भी इस फेज से निकल चुका हूँ, ठीक है। जब मैं भी अपने क्लास 10th एंड 12th में था, जब भी मैं अपने बोर्ड देने वाला था, तो यार एक तो बोर्ड का फियर होता है पहले से कि अगर नंबर कम आए तो क्या होगा, ये है वो है। तो सबसे पहले यार आपको फियर तो निकालना पड़ेगा, ठीक है, फियर आपको निकालना पड़ेगा। अब जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाता है, ठीक है, जैसे जैसे एग्जाम पास आते जाते हैं, ये फियर भी जो है वो हमारा बढ़ता जाता है। बट हमें इसको कंट्रोल करके चलना है, अपनी एंग्जाइटी को कंट्रोल करके चलना है, क्योंकि एंग्जाइटी बढ़ती रहेगी ना तो हम चीज़ें जो याद करते हैं वो भूलते चले जाएंगे। काफ़ी बच्चों का ये भी कहना है कि भैया मैं एग्जाम में तो जाता हूँ, मैं हाफ ईयरली एग्जाम जैसे अब की बार गया था, पर कुछ एंग्जाइटी की वजह से मैं चीज़ें भूल गया, तो वो भी हम चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं आज इस वीडियो में। ओके, तो गाइस मैं सबसे पहले बात करता हूँ आपके हाफ ईयरली एग्जाम पे, उससे रिलेटेड बातें करते हैं, क्योंकि वो चीज़ें आपके सामने हो चुकी हैं, वो एग्जाम आपके सामने आ चुके हैं जो भी बोर्ड्स वाले बच्चे हैं। तो मेनली चीज़ें होने वाली हैं आपके, ठीक है, Boards 2023 वाले बच्चों के लिए, राइट। ओके, तो अब हम बात करने वाले हैं हाफ ईयरली एग्जाम के बारे में।
ओके, तो गाइस जो हाफ ईयरली एग्जाम्स है ना, उससे आपको चीज़ें सीखनी है। तो सबसे पहला पॉइंट हमारा ये है, मेनली आपको यहाँ पे टाइम मैनेजमेंट नहीं हुआ, आपको ऐसे क्वेश्चन आते हैं, आ, ऐसे क्वेश्चन होंगे जो आपको नहीं आते होंगे। प्लस आप सपोज करो कि अगर आपके यहाँ पर छः चैप्टर आए, तो अगर आप छः चैप्टर पढ़ के गए थे हाफ ईयरली में, मतलब आपने छः में से या तो छः कर लिया, छः में से आपने पाँच चैप्टर कर लिए, इन चैप्टर में से आपके कितने चैप्टर पक्के हैं, इन चैप्टर में से आपको कितने चैप्टर आते हैं, ठीक है। तो यार ये जो हम थ्री मंथ्स की जो स्ट्रेटजी है ना, इसमें हम थोड़ा सा ट्रिकी वे में खेलेंगे। हम सबसे पहले वो चैप्टर करके चलेंगे जो हमारे पक्के हो गए हैं, ठीक है। पक्के इन द सेंस कि उन चैप्टर में अगर हम एग्जाम टाइम पे थोड़ा सा रिवीजन कर लें तो वहां पे हम पूरे नंबर ला रहे होंगे। तो अगर आपके पूरे फोर्टीन चैप्टर है, ये एक एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। अगर आपके फोर्टीन चैप्टर है, एवरेज में आपको ठीक है बताकर चला हूँ, it can be twelve, it can be thirteen, it can be fourteen, average बताओ। अगर आपके टोटल चैप्टर इतने हैं तो टोटल चैप्टर में से ये देखो कि कितने चैप्टर जो हैं वो आपको कंप्लीट आते हैं, और इन थ्री मंथ्स में आपको सबसे पहले वो चैप्टर करके रख देना है जो आपको कंप्लीट आते हैं। मतलब फोर्टीन में से आपको टेन चैप्टर ऐसे होंगे बिल्कुल अच्छे तरीके से आने चाहिए, ठीक है। इतनी बातें समझ होगी कि भैया इन चैप्टर से कैसा भी क्वेश्चन आ जाए, होट्स वाले क्वेश्चन आ जाए, कैसे आ जाए, हम ये चैप्टर निपटा देंगे तुरंत hand to hand. Okay, four chapter यहाँ पे आपके बच गए हैं, ठीक है, फोर्थ चैप्टर आपके यहाँ पे बच गए हैं। अब इन फोर्थ चैप्टर को आपको ट्रिकी वे में पढ़ना है। ट्रिकी वे में इन द सेंस कैसे, इन फोर्थ चैप्टर के आपको सबसे पहले प्रीवियस ईयर पेपर लगाना है। देखो प्रीवियस ईयर पेपर आपको इन टेन चैप्टर के भी लगाने जो आपको अच्छे से आते हो। ये टेन चैप्टर में एट भी हो सकते हैं, नाइन भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये वो चैप्टर जो आपको अच्छे से आते हों, ठीक है। यहाँ पर मैं एक बड़ा टिक लगा रहा हूँ जिससे आपको थोड़ा आइडिया लग जाए कि हाँ ये चैप्टर जो है वो अच्छे से आते हैं, ठीक है। पर इन वाले चैप्टर में थोड़ा सा, ठीक है, संशय है, ये चैप्टर थोड़े से कम आते हैं, टफ लगते हैं, जो भी आपका रीजन है। इन चैप्टर से रिलेटेड आपको प्रीवियस ईयर पेपर लगाने हैं, प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ना। क्या इतनी बातें समझ आ गई? हमारे चैनल पर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी गो थ्रू कर रखे हैं साइंस के लिए, क्लास 10th में अगर आप हैं तो यार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन काफी ज्यादा बढ़िया होता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि प्रीवियस ईयर पेपर में सपोज करो कि काफ़ी ज़्यादा ऐसे क्वेश्चन है कि मैंने टू टू थाउजेंड एटीन में वो पेपर, पेपर में क्वेश्चन देखा है, टू थाउजेंड नाइनटीन में भी आ, वो वही क्वेश्चन देखा। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो रिपीट हो जाते हैं मेनली, वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की रेंज में आते हैं। इतनी बातें समझ आ रही है? ओके, नेक्स्ट बात करते हैं गाइस टाइम टेबल के बारे में। टाइम टेबल मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप खुद से टाइम टेबल बनाने की कोशिश करें, किसी दूसरे का फॉलो ना करें। मैं ये आपको बताता हूँ, ये थ्री मंथ जो है वो मैं एक अच्छे से स्कोर लेकर चलना है। इन थ्री मंथ को अगर किसी ने ख़राब कर दिया तो वो अपने बोर्ड खराब करा और पैरों पे कुल्हाड़ी मारा, ठीक है? ये साफ बात मैं आपको कह रहा हूँ। आपको क्या करना है, टाइम टेबल बनाना है, one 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 month में आपको तोड़ लेना है। मैं ये नहीं कह रहा कि भैया आपको पर डे का टाइम टेबल बनाना है कि आधा घंटा खाना खाना है, ठीक है, फिर 10 घंटे पढ़ लेना है, फिर उसके बाद मतलब आप अपने टाइम स्लॉट को बांट रहे हो, इतने में ये कर लेना है, इतने घंटे में ये कर लेना है, इतने मिनट में ये कर लेना है, नहीं होता है। हमेशा जो टाइम टेबल बनाओ वो थोड़ा लॉन्ग पीरियड के लिए बनाओ, या तो 1 महीने का या 1 वीक का, इससे कम का टाइम टेबल मत बनाया करो। यहाँ पे खुद को टारगेट दो, 1 मंथ, 1 मंथ, 1 मंथ, ठीक है। इस 1 मंथ में आपको अपना 60% सिलेबस ऐसा कर लेना है, बिल्कुल भैया बिंदास एकदम। मतलब अब ये सिलेबस जो है, अगर मैं बस रिवीजन करूंगा तो मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है, इसके कैसे भी क्वेश्चन आ जाए मैं लगा दूंगा। तो 60% सिलेबस बिल्कुल बढ़िया तरीके से कर देना है, हर चैप्टर से रिलेटेड, हर सब्जेक्ट से रिलेटेड, ठीक है। ये जो हमारा 1 मंथ रहेगा यार, इस 1 मंथ में हम इस 60% का रिवीजन करेंगे, प्लस जो हमारे कच्चे-कच्चे चैप्टर या 40% जो सिलेबस है उसके हम प्रीवियस ईयर और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगाने स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमारा जो 60 प्लस 40% हमारे यहाँ से निकल रहा होगा, टोटल 100% है। एवरेज मैं आपको बता रहा हूँ कि आपका 80% यहाँ से पूरी अच्छे से तैयारी हो चुकी है। ये नेक्स्ट जो 1 मंथ होगा यार, इसमें हम लगा रहे होंगे यार प्रीवियस ईयर पेपर दबा के सैम्पल पेपर। सैम्पल पेपर आप कोई भी बाय कर सकते हैं, कोई भी ऐसा कोई नहीं है प्रेशर कि यही बाय करना है। और सीबीएसई का जो अभी लेटेस्ट सैम्पल पेपर आया है वो भी आप कर सकते हैं, मैंने साइंस का ऑलरेडी गो थ्रू करा रखा है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको थोड़ा सा गो थ्रू करके चलनी है। ऐसे में आपके प्री बोर्ड भी आ रहे होंगे तो उनको भी यार मैनेज करना है, ठीक है। जो चैप्टर आपको अच्छे से आता है वो चैप्टर आपको शुरुआत में करना है। ओके, नेक्स्ट बात है यार आंसर राइटिंग पे आप में से काफ़ी ज़्यादा बच्चे जो फोकस नहीं करते हैं और आंसर राइटिंग से रिलेटेड मैंने वीडियो बना दी है, ठीक है। अगर आप आंसर राइटिंग वाली वो वीडियो देख लें कि आपको एग्जाम में कैसे लिखना है, बोर्ड्स में कैसे लिखना है, जहाँ पे आपके नाइन, अ, अ, जहाँ पे आपके टेन टू ट्वेंटी परसेंट जो है वो नंबर ऐसे ही बढ़ रहे होंगे, ठीक है। लिखने का तरीका बहुत ज़्यादा मैटर करता है, ठीक है। तो वहाँ पे आप आंसर राइटिंग से रिलेटेड हमारी जो है वो वीडियो गो थ्रू कर सकते हैं, या फिर आप कोशिश ये करना कि जो भी आप राइटिंग हो यार वो राइटिंग थोड़ी सी साफ हो, जो भी आंसर करेक्ट है उसका आप बॉक्स में लिखो और वहाँ पर आप मार्जिन से चीज़ें स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है। ऐसा नहीं कि सिस्टमेटिक वे आपका होना चाहिए, चाहे आपको लाइन वाइज जो है वो या फिर आपको सीक्वेंस वाइज क्वेश्चन करने चाहिए। उस वीडियो में मैंने काफ़ी ज़्यादा चीज़ें डिटेल कर दी, इसमें मैं थोड़ा सा, ठीक है, चीज़ें आपको, अ, शॉर्ट में बता दिया। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं गाइज, फियर को हमें ख़त्म करना है। आपने पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट, सारे पॉइंट कर ले, पर अगर आपका अभी भी फियर बना हुआ है तो वहाँ पे आपके नंबर नहीं आ सकते। मैं सीरियसली आपको बता रहा हूँ, आप चीज़ें याद करोगे आप भूल जाओगे। एग्जाम में काफ़ी ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं 90-90% की तैयारी करके गए हैं, बट जब उनके सामने पेपर आया एंग्जाइटी हुई, फियर हुई, डर गए, डर के मारे सब चीज़ें भूल गए। तो उसका कोई भी फायदा नहीं है, पूरे साल आपने कितनी तैयारी करी हो। फियर कैसे खत्म होगा? काफ़ी बच्चे कहते हैं कि भैया ये फियर कैसे खत्म हो बोर्ड का। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है, इसका कोई भी रीज़न, इसका कोई भी, अ, सॉल्यूशन नहीं है बड़ा। सॉल्यूशन इसका ये है कि आपको बस प्रैक्टिस करनी है।
यही एक रीज़न है जिससे आप अपना फ़ियर ख़त्म कर सकते हैं। सैंपल पेपर की आपको प्रैक्टिस करनी है, बाकी इतनी ज़्यादा टेंशन वाली बात कोई भी नहीं है। अब भी आप अच्छा स्कोर कर लोगे। अब भी अगर आपकी चीज़ें क्लियर नहीं है, अभी आप चीज़ें क्लियर कर लोगे, बस अभी आपको बैठना है। अभी आपको बस स्टार्टिंग से बैठना कि भैया अब से मैं पीछे जो भी करता आया हूँ कोई बात नहीं, बट अब से मैं 90% स्कोर कर रहा हूँ, डेफिनेटली आपके अभी भी 90% आ सकते हैं। मैं आपको श्योरिटी दे रहा हूँ, अभी भी आ सकते हैं। मैं जब क्लास 10th था, 12th था, मैंने ऐसे काफ़ी ज़्यादा बच्चे देखे कि भैया पूरे साल कुछ नहीं पढ़ रहे हैं और जब नवंबर आया वो ऐसे लग गए भैया और उन्होंने 80 पार अपने 80% पार अपने नंबर पहुंचा दिए जिनकी 40 की भी उम्मीद नहीं थी। तो क्या इतनी बातें समझ आ रही है, आप कुछ भी कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन कि आप कितना ज़्यादा डेडिकेटेड हैं अपने एग्जाम्स को लेकर, या आप वो फिगर जो है 90% वाला वो अपने रिजल्ट में देखना चाह रहे हैं। तो I hope आपको चीज़ें समझ आई। छोटा सा मोटिवेशन, छोटी सी स्ट्रैटेजी मेरी तरफ से थी आप सभी के लिए, बिल्कुल बेसिक स्ट्रैटेजी है पर इंप्लीमेंट करना ज़रूरी है। चीज़ें हम स्ट्रैटेजी बना बना लेते हैं भैया, 10 वीडियो देख ली, 50 वीडियो देख ली, कुछ मेरी देख ली, कुछ किसी और की देख ली, बट हम इंप्लीमेंट नहीं करते हैं। किसी की भी स्ट्रैटेजी देखो पर you should implement, implement करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो क्या इतनी बातें समझ आई? और अगर समझ आई तो एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दो और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करो। काफ़ी ज़्यादा वीडियो है, प्लेलिस्ट में जाकर देख लिया करो यार। अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye, take care, good bye, see you in the next video, bye bye.